एक समय की बात है, एक राज्य में एक प्रतापी राजा राज करता था, एक दिन उसके दर्बार में एक विदेशी आगन तो काया और उसने राजा को एक सुंदर पत्थर औफार स्वरूप प्रदान किया, राजा वो पत्थर देख बहुत प्रसन हुआ, उसने उस पत्थर से भगवान विश्णू की प्रतिमा का निर्मान कर उसे राज्य के मंदिर में स्थापित करने का निर्ने लिया और प्रतिमा निर्मान का कार्य राज्य के महामंत्री को सौप दिया। महामंत्री गाव की सर्वश्रेष्ट मूर्तिकार के पास गया और उसे वो पत्थर देते हुए बोला, महाराज मंदिर में भगवान विष्णू की प्रतिमा स्थापित करना चाहते हैं. साथ तिवस के भीतर इस पत्थर से भगवान विष्णू की प्रतिमा तयार कर राजमहल पहुचा देना. इसके लिए तुम्हें 50 स्वर्ल मुद्राएं दी जाएंगी. 50 स्वर्ल मुद्राओं की बात सुनकर मूर्तिकार खुश हो गया और महामंत्री के जाने के उपरांद प्रतिमा का निर्मान कार्य प्रारम करने के उद्देशे से अपने ओजार निकाल लिए. अपने ओजारों में से उसने एक हथोड़ा लिया और पथर तोड़ने के ये उस पर हथोड़े से वार करने लगा. किन्तु पथर जसका तस रहा. मूर्तिकार ने हथोड़े के कई वार पथर पर किये. किन्तु पथर नहीं तूटा. पचास बार प्रयास करने के उपरांत मूर्तिकार ने अंतिम बार प्रयास करने के उद्देशे से हथोड़ा उठाया किन्तु ये सोचकर हथोड़े पर प्रहार करने के पूर्वी उसने हाथ कीच लिया कि जब पचास बार वार करने से पत्थर नहीं तूटा तो अब क्या तूटेगा? वो पत्थर लेकर वापस महामंत्री के पास गया और उसे ये कह वापस कराया कि इस पत्थर को तोड़ना ना मुम्किन है इसलिए इससे भगवान विश्नु की प्रतिमा नहीं बन सकती महामंत्री को राजा का आदेश हर स्थिती में पूर्न करना था इसलिए उसने भगवान विश्नु की प्रतिमा निर्मित करने का कारिया गाव के एक साधारन से मूर्तिकार को सौफ दिया पत्थर लेकर मूर्तिकार ने महामंत्री के सामने ही उस पर हथोड़े से प्रहार किया और वो पत्थर एक बार में ही तूट गया पत्थर तूटने के बाद मूर्तिकार प्रतिमा बनाने में जुट गया इधर महामंत्री सोचने लगा कि काश, पहले मूर्तिकार ने एक अंतिम प्रयास और किया होता, तो सफल हो गया होता और पचास स्वर्ण मुद्राओं का हगदार बनता सीख मित्रो, हम भी अपने जीवन में ऐसी परिस्थितियों से दो-चार होते रहते हैं कई बार किसी कार्य को करने के पूर्व या किसी समस्या के सामने आने पर उसका निराकरन करने के पूर्व ही हमारा आत्म विश्वास डगमगा जाता है और हम प्रयास किये बिना ही हार मान लेते हैं कई बार हम एक दो प्रयास में असफलता मिलने पर आगे प्रयास करना छोड़ देते हैं जब की हो सकता है कि कुछ प्रयास और करने पर कार्य पूर्व हो जाता या समस्या का समाधान हो जाता यदि जीवन में सफलता प्राप्त करनी है तो बार-बार असफल होने पर भी तब तक प्रयास करना नहीं छोड़ना चाहिए जब तक सफलता नहीं मिल जाती क्या पता जिस प्रयास को करने के पूर्व हम हाथ खीच ले वही हमारा अंतिम प्रयास हो और उसमें हमें काम्याबी प्राप्त हो जाए